तो इस कोर्स में जितनी चीज़ें मैं बताना चाह रहा था वो लगभग सारी हो गई हैं। हम थोड़ी उसकी समरी करेंगे अभी, और उसके बाद बचे हुए आगे के दो तीन जो लेक्चर्स हैं उनमें हम कुछ और सवाल बनाएंगे इस रिलेटिविटी से संबंधित। तो सबसे पहले हम लोग इस पूरी कवायद के पीछे जो सेंट्रल थीम है वो है कि सभी इनर्शियल फ्रेम्स एक से होते हैं और जो प्रकृति के नियम है उनका स्वरूप एक ही रहता है। इस फ्रेम में रहे उस फ्रेम में रहे, सभी इनर्शियल फ्रेम्स में उनका स्वरूप एक सा रहता है, जिसको हम लोग प्रिंसिपल ऑफ रिलेटिविटी कहते हैं। और दूसरा जो सेंट्रल थीम है इस पूरे सिस्टम का वो है कि जो लाइट की वेलोसिटी है वैक्यूम में वो किसी भी इनर्शियल फ्रेम से आप नापें तो एक ही जितनी आती है, जिसको हम छोटा सी लिखते हैं, लगभग three into ten power eight metre per second, वो फिक्स्ड रहती है। और अब हम इतना सारा सब कुछ करने के बाद ये भी जान गए हैं कि इसमें लाइट की कोई बात नहीं है, ये कोई लाइट की प्रॉपर्टी नहीं है, ये उस नंबर की प्रॉपर्टी है। कोई भी चीज़ अगर सी वेलोसिटी से चले अगर, तो फिर उसकी वेलोसिटी सभी इनर्शियल फ्रेम्स में सी ही रहेगी। तो ये हमारे दो पॉस्टुलेट्स के रूप में रिलेटिविटी के आते हैं। और ये ऐसा ही पॉस्टुलेट बना दिए गए, ऐसी बात नहीं है, जो प्रयोगों के द्वारा निष्कर्ष निकलते हैं उन्हीं के आधार पर ये बनाने पड़े हैं। आइंस्टीन ने जब ये पॉस्टुलेट लिए तभी बाकी की जो चीज़ें जो एक्सपेरिमेंट से होकर के आई थी उनकी व्याख्याएं संभव हो पाई। तो हम लोग मुख्य मुख्य जो उससे हमने परिणाम निकाले, उन दो पॉस्टुलेट से जो हमने परिणाम निकाले, उसमें हम लोगों ने सबसे महत्वपूर्ण लॉरेंट्ज़ ट्रांसफॉर्मेशन की बात की कि अगर दो फ्रेम्स हों, एक फ्रेम को हम एस प्राइम कहें, एक फ्रेम को एस कहें, एस प्राइम फ्रेम एस की अपेक्षा पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में चल रहा हो, यूनिफॉर्म वेलोसिटी we से, दोनों इनर्शियल फ्रेम्स हों, और कोई इवेंट हो, कोई घटना हो। इवेंट यानी जिसका कि हम लोकेशन बता सकें और जिसका टाइमिंग बता सकें, तो हम उसको इवेंट कहते हैं। तो एक इवेंट को अगर हम यहाँ से देख रहे हैं और उसी इवेंट को हम यहाँ से देख रहे हैं, एक इवेंट जब हम यहाँ से देखते हैं तो कहाँ हुआ, यहाँ हुआ, कब हुआ, इस समय पर हुआ, और उसी इवेंट को जब हम यहाँ से देखते हैं तो हम बताते हैं कि कहाँ हुआ, यहाँ हुआ, कोऑर्डिनेट्स, स्थान बताने के लिए हम कोऑर्डिनेट्स बताते हैं, और कब हुआ तो टी प्राइम पे हुआ। और तब हम लोग लॉरेंज रूपांतरण की बात करते हैं। एक्स प्राइम बराबर एक्स माइनस वी टी बटा square root one minus v square by c square, y prime बराबर वाई, जेड प्राइम बराबर जेड और टी प्राइम बराबर t minus v x by c square और बटा square root one minus v square by c square. ये लॉरेंज रूपांतरण के समीकरण कहलाते हैं और इनका आप इन्वर्स लॉरेंज ट्रांसफॉर्मेशन भी कर सकते हैं। अगर आपको ये प्राइम्ड कोऑर्डिनेट्स पता है और आप ये जानना चाहते हैं तो इसी में v की जगह माइनस we कर दें और सभी अनप्राइम्ड वालों को प्राइम बना दें, प्राइम वालों को अनप्राइम बना दें, तो वो भी निकल करके आ जाता है। उसको अगर आप लिखें तो x बराबर x prime plus v t prime ऐसा, y बराबर y प्राइम, z बराबर z प्राइम और t बराबर t prime plus v x by c square बटा square root one minus v square by c square. ये इन्वर्स लॉरेंज ट्रांसफॉर्मेशन हुआ एस प्राइम से एस में आने के लिए, और ये लॉरेंज ट्रांसफॉर्मेशन हुआ एस से एस प्राइम जाने के लिए। इसके आधार पे हम लोगों ने लेंथ कॉन्ट्रैक्शन की बात की, प्रॉपर लेंथ या रेस्ट लेंथ। तो हमने एक प्रॉपर लेंथ ये परिभाषित की और ये वो लेंथ है जो हम उस फ्रेम से नापते हैं जिसमें ये लेंथ स्थिर है, इसीलिए इसको रेस्ट लेंथ भी कहते हैं, विराम लंबाई, उसके अपने फ्रेम में नापी हुई लंबाई। अगर कोई टेबल है और इसकी लंबाई मुझे जाननी है तो उस टेबल के फ्रेम में अगर मैं नापूं कि इसकी क्या लंबाई है तो उसको हम लोग प्रॉपर लंबाई कहेंगे। लेकिन अगर ये टेबल मेरी अपेक्षा चल रही है और तब मैं इसकी लंबाई नापूं बिल्कुल विधि सम्मत तरीकों से, वो जो लंबाई आएगी वो इम्प्रॉपर लेंथ होगी। और उस इम्प्रॉपर लेंथ में और प्रॉपर लेंथ में इस लॉरेंज ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन के अनुसार हमारे संबंध निकलते हैं। इम्प्रॉपर लेंथ कम हो जाती है तो प्रॉपर लेंथ गुना square root one minus v square by c square. अपने रेस्ट फ्रेम में जो आप लेंथ नापोगे तो वो सबसे अधिक मिलेगी, किसी दूसरे फ्रेम से नापेंगे जिसमें ये चल रहा हो तो कम मिलेगी, और कितने से कम मिलेगी तो ये है उसका फैक्टर। इसी तरह हम लोगों ने प्रॉपर टाइम इंटरवल डिफाइन किया। प्रॉपर टाइम इंटरवल, समय अंतराल। प्रॉपर टाइम इंटरवल किसमें? दो इवेंट्स के बीच में। अगर दो इवेंट्स हैं हमारे पास, एक इवेंट कहीं हुआ, दूसरा इवेंट कहीं और हुआ, किसी अन्य समय पर हुआ, दो इवेंट्स अगर हैं और उनके बीच अगर हम कितना समय गुजरा है वो निकाल रहे हैं, तो अगर ये दोनों इवेंट्स किसी फ्रेम में एक ही स्थान पर होते हैं, पहला इवेंट जिस कोऑर्डिनेट पर हुआ है, दूसरा इवेंट भी अगर उसी कोऑर्डिनेट पर हुआ है, तो उस फ्रेम में अगर हम टाइम इंटरवल नापेंगे तो उसको हम कहेंगे प्रॉपर टाइम इंटरवल। और इसी तरह से इम्प्रॉपर टाइम इंटरवल यानी किसी दूसरे फ्रेम से जहां ये दोनों घटनाएं अलग-अलग जगहों पर हो रही है, तो उसको हम लोग कहेंगे इम्प्रॉपर टाइम इंटरवल। और उसका जो रिलेशन है इम्प्रॉपर टाइम इंटरवल बराबर प्रॉपर टाइम इंटरवल और बटा square root one minus v square by c square. याद रखिएगा जो प्रॉपर लेंथ होती है वो सबसे बड़ी होती है, किसी दूसरे फ्रेम में जाएंगे तो वो लेंथ कम दिखेगी, इसलिए उसको लेंथ कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। ये जो ये जो सूत्र है इसको हम लोग लेंथ कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं, लंबाई में संकुचन। कम हो गई है, लेंथ कम हो गई है। उसके अपने फ्रेम में जाए हैं जहां पर कि वो रेस्ट में है तो लंबाई ज़्यादा मिलेगी, और वही चीज़ अगर किसी दूसरे फ्रेम से देखते हैं जहां वो चल रही है तो उसके लंबाई में संकुचन हुआ मिलेगा। और यह भी आपको याद होगा कि ये लंबाई में संकुचन उस पदार्थ के किसी गुण के कारण से नहीं हो रहा। ऐसा नहीं कि टेबल यहाँ स्थिर है तो इतनी लंबाई है और टेबल अगर चलने लग जाए तो उसके एटम मॉलिक्यूल्स कुछ एक्स्ट्रा फोर्स लगा करके उसकी लंबाई को कम कर देते हैं, ऐसा नहीं है। इवन जो ब्लैंक स्पेस है, अगर हमारे पास में दो पोल्स हैं और उसके बीच का स्पेस है, उसका भी संकुचन हो जाता है। तो ये स्पेस की प्रॉपर्टी है, ये टाइम की प्रॉपर्टी है, ना कि पदार्थों की प्रॉपर्टी है। तो ये भी चीज़ याद रखने की है।
और इसी तरह से यहाँ टाइम को अगर हम देखें तो जो प्रॉपर टाइम इंटरवल है वो सबसे छोटा टाइम इंटरवल है। प्रॉपर लेंथ सबसे बड़ी लेंथ है और प्रॉपर टाइम इंटरवल सबसे छोटा टाइम इंटरवल है। और प्रॉपर टाइम इंटरवल का क्या मतलब? दोनों इवेंट्स एक ही स्थान पर होना चाहिए, E one E two at same place, एक ही स्थान पर होना चाहिए। तब उसको, उस फ्रेम को हम इस, इन दोनों इवेंट्स के लिए प्रॉपर फ्रेम कह सकते हैं और उस फ्रेम में नापे हुए समय अंतराल को हम प्रॉपर समय अंतराल कह सकते हैं। और वो सबसे छोटा है। किसी दूसरे फ्रेम से उन्हीं दोनों इवेंट्स को देखिए और दोनों के बीच कितना समय गुजरा तो वो बड़ा मिलेगा, और इसलिए हमने इससे भाग लगाया है। ये एक से छोटी संख्या है, इससे जब भाग लगाते हैं तो मान बढ़ जाता है। तो ये हम लोगों ने किया। इसके बाद हमने वेलोसिटी एडिशन किया, वेगों का संयोजन किया हमने। वेलोसिटी एडिशन, दो वेलोसिटीज को जोड़ना है। अगर, अगर एक फ्रेम है, एस प्राइम फ्रेम मान लें, जो कि एस फ्रेम की अपेक्षा v वेलोसिटी से चल रहा है, और इस एस प्राइम फ्रेम की अपेक्षा कोई चीज u प्राइम वेलोसिटी से चल रही है, और एस की अपेक्षा हम जानना चाहते हैं कि क्या वेलोसिटी है, तो अगर गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन होता तो हम सीधा इन दोनों को जोड़ देते हैं। लेकिन अगर गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होकर के लॉरेंट्ज़ ट्रांसफॉर्मेशन है तो इस फ्रेम से जो ये वेलोसिटी है उसको निकालने के लिए हम v प्लस ये वेलोसिटी ये तो करते ही हैं, और इसके बाद 1 प्लस दोनों का गुणनफल v इंटू यू प्राइम बड़ा सी स्क्वायर ये भी करते हैं। अगर ये x डायरेक्शन के कंपोनेंट है, x डायरेक्शन के अगर कंपोनेंट है तो हम ये करते हैं, तो इसको हम ux कह सकते हैं। अगर हम s में वेलोसिटी हमें पता है और s प्राइम की अपेक्षा हम जानना चाहते हैं, अगर किसी कण का वेग s में हमें पता है कि u है और हम s प्राइम में जानना चाहते हैं तो कैसे लिखेंगे? ux prime, ux prime हम लिखेंगे ux, ये x कंपोनेंट है, और माइनस v और तब बटा 1 माइनस ux इंटू v और बटा सी स्क्वायर।
अगर गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन होता, S में u वेलोसिटी है, S प्राइम v वेलोसिटी से चल रहा है, तो S प्राइम में इसकी क्या वेलोसिटी होती, तो हम u में से इस v को घटा लेते हैं। तो u में से v को हमने घटाया है, लेकिन नीचे ये एक एक्स्ट्रा डिनोमिनेटर आ गया है। तो आप नॉर्मल गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन के अनुसार जैसा लिखते, अगर आप ऐसा लिखते तो इसको लिखें, ऐसा लिखते तो इसको लिखें, और यहाँ पे प्लस है तो यहाँ भी प्लस लगा करके ये डिनोमिनेटर बना लीजिए, यहाँ माइनस है तो यहाँ भी माइनस लगा के डिनोमिनेटर बना लीजिए। वाई डायरेक्शन में भी वेलोसिटीज़ में परिवर्तन होता है। हालांकि लॉरेंस ट्रांसफॉर्मेशन में आप देखें तो वाई प्राइम बराबर वाई है, कोई परिवर्तन नहीं है वाई डायरेक्शन में, जेड प्राइम बराबर जेड है, कोई परिवर्तन नहीं है। लेकिन अगर आप वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट लिखें या जेड कंपोनेंट लिखें तो परिवर्तन आएगा, क्योंकि हमें टाइम से भी भाग लगाना होता है, टाइम इंटरवल से भी भाग लगाना होता है, और टाइम इंटरवल बदल जाते हैं, अलग अलग फ्रेम में अलग अलग हो जाते हैं, इसलिए ये भी बदल जाता है। तो अगर ये you x prime है और यू वाई प्राइम अगर आप लिखना चाहते हैं तो वो u y into square root one minus v square by c square, और फिर यही denominator one minus u x v by c square, और ठीक इसी प्रकार से जेड, जेड कंपोनेंट उसी प्रकार से आप लिख सकते हैं। तो ये वेलोसिटी के एडिशन के इक्वेशंस हम लोगों ने किए, और इसमें से कई सारी अच्छी अच्छी चीज़ें निकल करके आई। एक ये निकल कर आया कि अगर किसी फ्रेम में किसी चीज़ की वेलोसिटी c हो जाए, ये you x prime जैसे c हो जाए या ये you x है c हो जाए, या स्पीड किसी भी डायरेक्शन में हो, स्पीड अगर c हो जाए तो किसी दूसरे फ्रेम से अगर आप करेंगे और ये सारा गणित करेंगे तो उस दूसरे फ्रेम से भी वो c ही निकल कर के आएगा इस फार्मूले के अनुसार भी। तो इसलिए जो सेकंड पोस्टुलेट था कि प्रकाश का वेग शून्य में निर्वात में सभी फ्रेम्स में एक सा रहता है, वो केवल प्रकाश की बात नहीं है। कुछ भी, कुछ भी अगर सी वेलोसिटी से चले, अगर आप यहाँ सी लिख दें, यहाँ सी लिख दें, तो काट पीट करके ये भी सी ही आ जाएगा। तो ये चीज़ें हम लोगों ने वेलोसिटी एडिशन में की। उसके बाद हमने डायनामिक्स की चर्चा की, रिलेटिविटी में हमने डायनामिक्स की चर्चा की और हमने ये पाया कि F बराबर एम ए, इससे हमारा काम नहीं चलता। F बराबर एम ए से अगर हम परिणाम निकालेंगे तब जो हमारे एक्सपेरिमेंट्स में परिणाम मिलते हैं उससे काफ़ी अलग हो सकते हैं, और इसलिए हमने इस पर दांव लगाया F बराबर D P D T लेकिन अगर हमें ऐसा लिखना है और जो लीनियर मोमेंटम है, रेखीय संवेग है, उसका अगर संरक्षण होना है, अगर ये F बराबर ज़ीरो हो जाए तो d p d t भी ज़ीरो हो जाएगा और तब P बराबर कांस्टेंट हो जाएगा। अर्थात अगर कोई निकाय है और उसका कुछ रेखीय संवेग है और बाहर से कोई बल उस पर नहीं लग रहे हैं तो वो रेखीय संवेग हमेशा स्थिर रहता है। तो उसको करने के लिए हमें ज़रूरी हो गया कि P बराबर mv, इसको हम अगर लिखते हैं ऐसे, तो ये मास उस पार्टिकल का जो घोषित मास है, घोषित द्रव्यमान है, वो नहीं होकर के कुछ और है। और वो हम लोगों ने कैसा लिखा, इसको हम लोगों ने लिखा P बराबर m नॉट, ये पार्टिकल का अपना द्रव्यमान है। हर पार्टिकल का अपना एक द्रव्यमान होता है जो किताबों में लिखा रहता है, इलेक्ट्रॉन का इतना, प्रोटॉन का इतना, इस कण का उतना, उस कण का इतना, इनटू we. अगर हम नॉन रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स कर रहे होते तो यहीं पे रुक गए होते, न्यूटन के नियम जो सामान्यतः हम इस्तेमाल करते हैं हम यहीं रुक गए होते। लेकिन ये हमने यहाँ पे और जोड़ना पड़ेगा मुझे ऐसा, ये लीनियर मोमेंटम जब हम बोलेंगे तब फिर ये इक्वेशन सही होंगे और कंजर्वेशन भी सही होगा, सब कुछ सही होगा। और ये जो क्वांटिटी है m, हम इस चीज़ को बोलते हैं। हम अभी भी अभी भी हम P बराबर एम वी को रख सकते हैं, बशर्ते कि हम एक नया नए किस्म का द्रव्यमान परिभाषित करें और वो द्रव्यमान इतना हो जिसको हम लोग रिलेटिविस्टिक मास कहते हैं, आपेक्षिक द्रव्यमान। ये रेखीय संवेग का मामला हुआ। उसी के साथ हमने और एक गतिज ऊर्जा की भी बात की, और वो गतिज ऊर्जा जो है के, वो हम लोगों ने देखा कि ये एम नॉट सी स्क्वायर बटा square root one minus V square by C square और minus M naught C square, ऐसा ये गतिज ऊर्जा का समीकरण आता है जब हम एक बल के द्वारा कितना कार्य होता है छोटे से विस्थापन में, और जितना कार्य हुआ उतना गतिज ऊर्जा में वृद्धि हुई, और शून्य गति है, शून्य वेग है तो गतिज ऊर्जा भी शून्य है। इसको लेकर जब हम कैलकुलेशंस करते हैं तो ये हमें काइनेटिक एनर्जी का, गतिज ऊर्जा का ये व्यंजक प्राप्त होता है। और इसमें हमने ये जो है इतना, इसको हमने कुल ऊर्जा कहा।
टोटल एनर्जी। और ये जो है ये इतना, इसको हमने विराम द्रव्यमान ऊर्जा ऐसा नाम दिया, विराम द्रव्यमान ऊर्जा ऐसा इसको नाम दिया हमने। तो ये टोटल एनर्जी है, उस टोटल एनर्जी में से इतनी इसकी रेस्ट मास एनर्जी है, इसके द्रव्यमान के कारण से एनर्जी है, और जो अतिरिक्त है वो उसकी गति के कारण से है, जिसको हम लोग गतिज ऊर्जा ऐसा कहते हैं। और ये जो है M naught by square root one minus V square by C square, ये तो अभी हमने ऊपर में कहा, इसको हम लोग आपेक्षिक द्रव्यमान कहते हैं। और उसके हिसाब से कुल ऊर्जा को अगर लिखेंगे तो वो कुल ऊर्जा हम लिख पाएंगे ई बराबर एम सी स्क्वायर, कुल ऊर्जा एम सी स्क्वायर, जहां एम इसके लिए लिखा जा रहा है। और उस कुल ऊर्जा में से विराम द्रव्यमान ऊर्जा हटा लेंगे तो हमें फिर गतिज ऊर्जा मिलेगी। और इस कुल ऊर्जा में और रेखीय संवेग में एक संबंध बड़ा अच्छा सा हमें मिला था, जिसको कि हम लोग ऐसे लिख सकते हैं E square minus P square C square बराबर M naught square C four. एक कण के लिए, अगर एक कण के लिए लिख रहे हैं तो ये ऐसा, और समूह के लिए भी अगर आप लिख रहे हैं तो E square minus P square C square समूह के लिए भी बड़ी अच्छी राशि है, और वो आप किसी भी फ्रेम से आप देखें तो वो बदलती नहीं है, लॉरेंज इनवेरिएंट है वो। तो ये चीज़ें हम लोगों ने की। तो ये मुख्य रूप से एक सारा समरी है, एक सारांश है ये, जितना चीज़ें हम लोगों ने किया उन सब का। और इन्हीं सूत्रों के आधार पर, इन्हीं समीकरणों के आधार पर हम लोग बहुत सारे प्रश्न हल करते हैं, और जो किताबों के प्रश्न हैं उसको भी हल करते हैं, और जो ज़िंदगी के प्रश्न हैं उनको भी हल करते हैं।